अस्सलामुअलैकुम, welcome back to another video. भाई आज की वीडियो में मैं आपको ranger 2C की कंप्लीट स्पेसिफिकेशन और उसकी configuration सब कुछ बताऊंगा। वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है। ये ranger 2 से थोड़ा सा डिफरेंस मॉडल है, थोड़ा सा डिफरेंट मॉडल है। इसके अंदर आपको लाइन पोर्ट का ऑप्शन नहीं मिलता, ब्लैक कलर में आता है। इसकी शेप थोड़ी सी चेंज है। मेरे पास एक ओपन पीस भी पड़ा हुआ है, मैं आपको उसके ऊपर सेटिंग भी बताऊंगा और कंप्लीट इसकी स्पेसिफिकेशन भी दिखाऊंगा। सबसे पहले आप इसका एक दफ़ा सारी जो है ना स्पेसिफिकेशन चेक कर लें। टू वे टॉक है, थ्री सिक्सटी एट स्मार्ट ट्रैकिंग, आलमोस्ट सब कुछ ranger 2 वाला ही है। थोड़ा सा इसकी शेप का डिफरेंस है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये कैमरा आप लोगों के सामने है, देखें ranger 2 एक तो वाइट कलर में होता है, इसकी शेप ranger 2 से थोड़ी सी चेंज है, थोड़ी अग्रेसिव शेप है और थोड़ी प्यारी लुक लग रही है इसकी काफ़ी। और इसके अलावा भी आप लोग देख सकते हो इसके अंदर लाइन पोर्ट का ऑप्शन नहीं है, डायरेक्टली पावर लगेगी, सिर्फ पावर की एक पोर्ट है छोटी सी, ये देखें सेम टू वे टॉक है और इसके सेंसर थोड़े से ज़्यादा बेहतर हैं। मैं इसको कंप्लीट आप लोगों को चला के भी दिखाता हूँ, इसको ऐड करने का तरीका भी कंप्लीट आपको बताता हूँ। वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है।
अच्छा जी, सबसे पहले आप अपने कैमरे को पावर दे देनी है और इसको ऑन कर देना है। जैसे ये ऑन होगा, एक दफ़ा रोटेट होगा और ऑन हो जाएगा। आपने इसकी एप्लीकेशन खोलनी है जो कि IMOU live के नाम से है, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। इसकी एप्लीकेशन जैसे ही आप खोलेंगे तो आपके सामने इसका इंटरफेस आ जाएगा। इंटरफेस पे जितने भी कैमराज होंगे आपको सारे शो करवा देगा। आपका अगर पहली दफ़ा करेंगे तो कोई कैमरा नहीं होगा, घबराना नहीं है। सिंपली ऊपर प्लस का निशान है, प्लस के निशान पे आपने क्लिक करना है और स्कैन पे चले जाना है। कैमरे के नीचे ही जैसे वीडियो में आप देख सकते हैं पीछे इसका क्यूआर कोड है, क्यूआर कोड को आपने स्कैन करना है। जैसे ही आप इसको स्कैन करोगे तो कैमरा ऑटोमेटिकली प्रोसेसिंग के अंदर चला जाएगा। यहाँ पे आपने सिंपली इसको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हो तो उसके बाद थोड़ा सा ऑटोमेटिकली लोडिंग वगैरह करेगा और कैमरे को ऐड करना खुद ही स्टार्ट कर देगा। आपने कुछ भी नहीं करना, सिर्फ एक दफ़ा आपने इसको स्टार्ट करके छोड़ देना है। उसके बाद आपने अगेन जो भी मांगी जाए इसको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे आपसे वाईफाई का पूछता है, डिफरेंट चीज़ों का पूछता है। ये ऑटोमेटिकली जो कैमरे का हॉटस्पॉट है उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। देख लें, सिंपली कुछ भी नहीं करना, खुद ही जो ऊपर आ रहा है हमने कनेक्ट कर दिया उसको। उसके बाद यहाँ आपसे वाईफाई पूछेगा, आपका जो भी वाईफाई होगा आपने सिंपली उसको कनेक्ट कर देना है। मेरा यहाँ नेटवाच टेक्नोलॉजी का आपने जो है इसका एक दफ़ा देख मेक श्योर करना है कि आपका पासवर्ड बिल्कुल एक्यूरेट हो, पासवर्ड गलत नहीं होना चाहिए। वाईफाई के पासवर्ड लगाने के बाद आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ टाइमर एक स्टार्ट हो जाएगा। ये कनेक्टिंग का मैं थोड़ा टाइम लेता है, 120 सेकंड का टाइमर आएगा, लेकिन थोड़ी ही देर में कनेक्ट हो जाता है। बस आपने थोड़ा सा वेट करना है और ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको मैं वीडियो के अंदर तमाम प्रोसीजर बताऊंगा। मैं वीडियो को इस वजह से आगे फॉरवर्ड नहीं कर रहा ताकि मैं आपको एक एक चीज़ दिखा दूँ। देखें यहाँ एडिंग कैमरा आ गया है, कैमरा ऐड हो चुका है। सबसे ऊपर देखें कैमरे का नाम आ रहा है। यहाँ अपनी मर्ज़ी से आप कोई भी नाम चूज़ कर सकते हो, होम कर सकते हो, फैक्ट्री कर सकते हो। मैं यहाँ नीचे फ्रंट डोर लिखा हुआ है तो इसको फ्रंट डोर पे ही कर देता हूँ।
उसके बाद नीचे आपको एक रीजन का ऑप्शन आ रहा है, एक आर्म सेटिंग का। सबसे पहले हम आर्म सेटिंग को देख लेते हैं। आर्म सेटिंग बेसिकली डिटेक्शन वगैरह की सेटिंग है। इस पर मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ आप लोगों को। इसमें मोशन डिटेक्शन वगैरह का आ जाता है, ये मैं आपको बाद में बताऊँगा। इसके बाद हम रीजन पे आ जाते हैं। रीजन में हमने कराची सेलेक्ट करना है। ऊपर से सर्च करके आप कराची सेलेक्ट कर लीजिएगा रीजन में। रीजन सेलेक्ट करने के बाद नीचे डेट का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे आप मंथ, डेट और ईयर को कर सकते हैं कि आपको किस कैटेगरी का चाहिए। उसके बाद हम सिंपली इसको नीचे से डन कर देंगे। डन करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा और लें जी हमारा कैमरा अब ऐड हो चुका है। सिंपली इसको हमने बैक करना है। ईयरली प्लान हमें कोई भी नहीं चाहिए। और कैमरे को जैसे ही फ्रंट पे क्लिक करेंगे तो कैमरा आपका स्टार्ट हो जाएगा। ये देखें रिज़ल्ट कैमरे का चेक करें, लश किस्म का इसका रिज़ल्ट है आपका सामने भाई आपका बैठा हुआ है, इसका रिज़ल्ट वगैरह आप देख लो कितना पप्पू किस्म का रिज़ल्ट आ रहा है। और बाकी भी जिसकी जितनी भी सेटिंग्स है मैं एक एक करके सारी आपको बता दूंगा, बस वीडियो के एंड तक आपने लाजमी देखना है। ले जी इंटरफेस में सबसे पहले स्पीकर का ऑप्शन है, इसको क्लिक करके मैं दिखाता हूँ आपको। ये थी जी इसकी ऑडियो। जैसे ही आप स्पीकर को ऑन करते हैं तो इसकी ऑडियो स्टार्ट हो जाती है। उसके साथ एक वीडियो का बटन है, इसको अगर आप दबाएंगे तो वीडियो का क्लिप बन जाएगा। इसका बहुत सारे लोगों को आइडिया होगा। इसके बाद जो बिल्कुल सेंटर में ऑप्शन है, इसको आप जैसे ही दबाते हैं तो बेसिकली कैमरे में से आवाज़ आएगी, क्योंकि ranger two two way talk वाला कैमरा है। उसके बाद कैमरे की ऑप्शन है, इसको अगर हम दबाएंगे तो एक पिक्चर क्लिक हो जाएगी। ये देखें सिंपली बड़े ही सिंपल किस्म के फंक्शन है और सारे आप लोगों को समझ आ जाएंगे। पीटीसी के बाद अगर हम नेक्स्ट फीचर की बात करें, जो ऊपर लिखा हुआ है फीचर, उसमें प्राइवेसी मोड है। प्राइवेसी मोड पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो कैमरा प्राइवेसी मोड में चला जाता है। उसके बाद अगर इसको मैं कैंसिल हाइड करूँगा तो कैमरा वापस एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद भाई एक ऑप्शन है पीआईपी का, पिक्चर इन पिक्चर का। इसको ऑप्शन को अगर आप ऑन करते हो तो आप अपने कोई भी काम करो और साथ साथ कैमरे का व्यू भी देख सकते हो। सिंपली इसको दोबारा दबाओगे तो कैमरा अगेन ओपन हो जाएगा। मजीद जो इसकी सेटिंग्स है राइट टॉप पे आप देख सकते हो, सेटिंग्स में हम जाएंगे और इसकी सारी सेटिंग्स मैं आपको बताता हूँ। सबसे टॉप पे भैया आपका कैमरा है, कैमरे का नाम आएगा, इसको आप दबाएंगे तो सामने डिवाइस नेम आ रहा है। डिवाइस नेम से आप यहाँ से भी बाद में जाके कैमरे का नाम चेंज कर सकते हो। उसके बाद फर्मवेयर है, नीचे डिवाइस लेबल आ रहा है। डिवाइस लेबल को आपने लाजमी सेव कर लेना ताकि आपके पास कैमरे का लेबल रहे, क्योंकि कैमरा जब आप लगा दोगे तो लेबल आप उतार नहीं सकते दोबारा, ठीक है। आपको अगर कभी ज़रूरत पड़ेगी तो आपको लेबल उतारना पड़ेगा। यहाँ से आप पासवर्ड वगैरह भी चेंज कर सकते हो। इसके अलावा मज़ीद सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। पासवर्ड आप कुछ भी लगा सकते हो, यहाँ पे अपना ओल्ड पासवर्ड सिक्योरिटी कोड लगा के नया पासवर्ड कैमरे को अलग से लगा सकते हो। उसके बाद एक डिवाइस प्रीव्यू के नाम से ऑप्शन आ रहा है हमारे पास। डिवाइस प्रीव्यू में आप कोई भी अपनी डिवाइस का प्रीव्यू के तौर पे कोई भी पिक्चर लगा सकते हो गैलरी में से। नोटिफिकेशन में जाके आपने जितने भी नोटिफिकेशन के फंक्शन है सारे ऑन कर देने हैं ताकि कोई भी अगर मसला वगैरह होता है तो फ़ौरन आपको नोटिफिकेशन वगैरह आ जाए। तो इसके बाद हम देख लेते हैं डिटेक्शन का ऑप्शन। डिटेक्शन में जाके मोशन डिटेक्शन का ऑप्शन आता है। इसको ऑन करने का फ़ायदा ये होगा, जैसे ही कोई मोशन होगी आपको नोटिफिकेशन भेज देगा। जैसे अभी आपके सामने इसने फ़ौरन से नोटिफिकेशन भेज दिया है। उसके बाद आप इसको स्मार्ट ट्रैकिंग पे ऑन कर दें। स्मार्ट ट्रैकिंग जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं कि कैमरा मूव कर रहा है तो ये ऑटोमेटिकली स्मार्ट ट्रैकिंग ऑन करने पे ऑटोमेटिकली मूव करना स्टार्ट कर देता है। फिर यहाँ नीचे मोशन सेंसिटिविटी है, इसको आप सेंसिटिविटी अगर आप बढ़ाना चाहते हैं, मैक्सिमम फाइव लेवल्स होते हैं, फाइव पे कर दें। उसके बाद जनरल एक्टिविटी जोन है, यहाँ पे आप जोन सेलेक्ट कर सकते हो कि हमें कितने एरिया कवर चाहिए, क्या किस तरीके से, मैं आपको दिखा देता हूँ।
जनरल एक्टिविटी जोन में पूरा आप एक एरिया ड्रा कर सकते हो कि भाई हमें इस एरिया की प्रोटेक्शन चाहिए, तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं बैक आ जाता हूँ। इसके बाद भाई हमारे पास अलर्ट टून के नाम से एक ऑप्शन आता है। यहाँ पे इसको अगर आप ऑन करोगे तो हर डिटेक्शन के ऊपर एक सायरन सा बजा देगा, कोई भी डिटेक्ट होगा तो सायरन बजा देगा। उसके बाद ऑडियो का फीचर आ जाता है, एबनॉर्मल साउंड अलार्म के नाम से आता है। जैसे ही कोई एबनॉर्मल साउंड डिटेक्ट करेगा, फॉर एग्जांपल यहाँ डेसिबल्स के अंदर साउंड आ जाता है कि 70 डेसिबल, 80 डेसिबल, लाइक कोई भी अगर ये शोर डिटेक्ट करेगा तो उसका अलग से आपको नोटिफिकेशन भेज देगा कि भाई यहाँ पे एबनॉर्मल साउंड जो है ना मैंने रिकॉग्नाइज़ किया। तो मैं सिंपली इसको बंद कर देता हूँ क्योंकि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद लोकल स्टोरेज रूल आ जाती है, हमारे पास काफ़ी मेन ऑप्शन है। अभी फ़िलहाल इस कैमरे के अंदर तो मेमोरी कार्ड नहीं है, लेकिन इसको आपने हाई डेफिनेशन पे रखना है और शेड्यूल रिकॉर्डिंग को ऑलवेज ऑन रखना है। अगर आप चाहते हो कि आपकी 24 घंटे रिकॉर्डिंग होती रहे तो शेड्यूल रिकॉर्डिंग को आपने ऑन कर देना है। यहाँ पे आप शेड्यूल भी बना सकते हो। उसके बाद प्राइवेसी मोड आ जाता है। प्राइवेसी मोड मैंने पहले ही बता दिया।
इसके बाद हमें ऑडियो
रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, अगर आप चाहते हैं ऑडियो रिकॉर्ड हो तो इसको ऑन कर लें। इसके साथ ही हमें शेयर डिवाइस का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप किसी को भी और किसी मजीद बंदे को अपना कैमरा एक्सेस देना चाहते हो तो सिंपली यहाँ नीचे प्लस के बटन पर आपने जाना है और उसका ईमेल यहाँ डाल देना, जिस ईमेल पे IMOU का अकाउंट बना वो यहाँ आपने ईमेल एंटर करना है। जैसे ही उस ईमेल को आप एंटर करेंगे तो कैमरा उस बंदे के पास ऐड हो जाएगा। इसके बाद जो हमारे पास ऑप्शन आ जाता है उसके अंदर आप देख लें कि एच डी आर का ऑप्शन है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। एच डी आर के ऑप्शन को आपने ऑलवेज ऑन ही रखना है। इसमें इससे रिजल्ट में बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है, रिजल्ट काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को रिजल्ट आप लोगों के सामने देखें कितना ज़्यादा इन्हेंस रिजल्ट हो गया। इससे आपका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर हमारे पास नेटवर्क की ऑप्शन आ जाती है। नेटवर्क बेसिकली आपके पास जितने इर्द गिर्द वाईफाई चल रहे हैं सारे आपको दे देगा, आप जिसको भी कनेक्ट करना चाहें उसको कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद स्मार्ट सीन का ऑप्शन है, इसको आप ऐड करके फ्रंट पे इसका स्मार्ट सीन ले सकते हो। उसके बाद हमारे पास ऐड टू होम स्क्रीन का ऑप्शन आ जाता है। ये बेसिकली एक बटन बन जाएगा जो होम स्क्रीन पे ऐड हो जाएगा। इसके बाद अगर हम मोर में जाते हैं तो इसकी मजीद सेटिंग है जिसके अंदर I R L E D light है। जो इसकी एल ई डी लाइट है उसको आप ऑन कर सकते हो, उसको ऑफ कर सकते हो। उसके बाद बीप का ऑप्शन आता है, उसको ऑन ऑफ कर सकते हो। इस, इनको अगर आप ऑन ही रहने दोगे तो बहुत ज़्यादा बेहतर है। इसके बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाता है इमेज रोटेशन का। इसको अगर आप ऑन करते हो तो ये आपकी पिक्चर को 180 डिग्री पर रोटेट कर देगा। ये देखें, अगर आप छत पे लगाते हो तो इसको ऑन कर देना, मैं इसको ऑफ करता हूँ तो मेरा कैमरा वापस 180 डिग्री रोटेट हो जाएगा, लाइक ज़ीरो डिग्री पे हो जाएगा। ये देखें, तो इस तरह से काफ़ी अमेजिंग फीचर है यार इसके अंदर। इसके बाद सिंपली आप नीचे टाइम जोन पे आ जाओ। टाइम जोन में आपने कराची ही सिलेक्ट करना है रीजन के अंदर। यहाँ आपने पहले ही किया था तो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट है। उसके बाद नीचे से आप रीस्टार्ट डिवाइस कर सकते हो, तो कोई ज़रूरत नहीं है इसको करने की। अगर कोई कभी मसला है तो आप रीस्टार्ट कर सकते हो। अक्सर लोगों को भाई इशू आता है कि हमारा फर्मवेयर अपडेट कैसे होगा। जैसे ही फर्मवेयर अपडेट आएगा ना तो ऊपर फर्मवेयर लिखा हुआ है, इसको आप क्लिक करोगे तो यहाँ ऑटोमेटिकली आपको ऑप्शन दे देगा अपडेट का। अभी ये लेटेस्ट वर्जन पे है तो ये आपको अपडेट दे नहीं रहा। जैसे ही अपडेट आएगा तो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है, उस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी आप लोगों ने। ये थे जी imou ranger 2C के तमाम फीचर्स आप लोगों के सामने हैं, रिजल्ट वगैरह इसका आपके सामने है। स्क्रीन पे मेरा नंबर चल रहा है, किसी ने कोई भी क्वेश्चन पूछना हो, कोई भी कैमरा आप लोगों को चाहिए हो तो मेरे से पूछ सकते हैं। अच्छा, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है यार इसमें मेमोरी कार्ड कहाँ डलेगा, तो भाई ये देखें इसको ऊपर करेंगे तो नीचे साथ ही मेमोरी कार्ड का ऑप्शन होता है, यहाँ मेमोरी कार्ड डलेगा और साथ ही रीसेट का बटन है।
अगर कभी आप लोगों को कोई भी इशू आए, कैमरा आपका ऐड नहीं हो रहा, तो एक दफ़ा आपने कैमरे को रीसेट कर लेना है। इसको दबा के रखेंगे तो कैमरा रीसेट हो जाएगा, कोई ऐसे मसले वाली बात होती नहीं है।
फिर भी अगर आप लोगों को।
कोई भी मसला आता है, कोई configuration का मसला आता है, कोई सेटिंग का मसला आता है, तो स्क्रीन पे मेरा नंबर चल रहा है, आप बेफिक्र होकर मेरे से राब्ता कर सकते हैं। नंबर मेरा चल रहा है, व्हाट्सएप पे मुझे एक मैसेज कर दें, इंशाल्लाह आपको जल्द अज़ जल्द रिप्लाई मिल जाएगा। समटाइम्स रिप्लाई में थोड़ी देर हो जाती है, लेकिन मिल ज़रूर जाता है, उस चीज़ की टेंशन ना लिया करें। मुझे जस्ट व्हाट्सएप पे एक मैसेज छोड़ दिया करें, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और भाई किसी ने भी अगर IMOU का या किसी भी किसी भी कंपनी का कोई भी कैमरा परचेज़ करना है, कोई भी आपको सिस्टम चाहिए, एनालॉग सिस्टम चाहिए, IP सिस्टम चाहिए, कोई भी सिस्टम चाहिए, तो भाई से राब्ता कर लें। स्क्रीन पे मेरा नंबर चल रहा है, मुझसे राब्ता करें, इंशाल्लाह बेस्ट रेट आपको देंगे, बेस्ट बेस्ट रेट मिलेगा। और ऑल ओवर पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी भी मिल जाएगी। थोड़े से चार्जेस हम एडवांस लेते हैं और पूरे पाकिस्तान में आपको कैश ऑन डिलीवरी ईजिली मिल जाती है। बहुत ही कम ऐसी प्लेसेस है जहां हम लोग कैश ऑन डिलीवरी नहीं करते, वहां पे आप लोगों ने एडवांस पेमेंट करनी होती है, बाकी आपको ऑल ओवर पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी मिल जाती है। तो होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।